नमः, सुप्रभात। आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः से चैप्टर नंबर सेवन, वकस्य प्रतिकार। वकस्य बगुला, जिसे हम इंग्लिश में श्वान के नाम से भी जानते हैं, प्रतिकार यानी बदला लेना। तो श्वान के द्वारा किस तरह से बदला लिया गया, आज इस चैप्टर के माध्यम से हम ये जानेंगे। जैसे आपको पिक्चर में दर्शाया गया है कि इसमें दो मित्र होते हैं, एक बगुला और दूसरा लोमड़ी। आज इसी मित्र के बारे में हम एक कहानी देखेंगे। यह कहानी दो मित्रों की है, एक लोमड़ी और दूसरा बगुला। लोमड़ी बहुत चालाक होती है। वह बगुले से कहती है, बगुला, क्या तुम मेरे घर मेरे बर्थडे में भोजन के लिए आओगे? बगुला बहुत ही प्रसन्न मन से कहता है, हाँ मित्र, मैं अवश्य तुम्हारे घर आऊँगा। इस तरह से कहता है और लोमड़ी तत्पश्चात उसको निमंत्रण देने के बाद वह वहाँ से लोमड़ी चली जाती है। दोनों मित्र आपस में बात करते हैं कि ठीक है, हम आपके घर आएँगे। अब लोमड़ी अपने घर जाती है। वहाँ पे जाने के बाद लोमड़ी क्या करती है कि खाना बनाना शुरू करती है। वह खीर बनाती है खाने में। बगुला बहुत ही प्रसन्न मन से मित्र के यहाँ जाता है। लोमड़ी उससे कहती है कि आपके आने से मैं बहुत ही प्रसन्न हूँ, आइए मित्र, आज हम दोनों मिल करके अपना भोजन ग्रहण करेंगे। यहाँ पे जैसा कि आपके वीडियो में दिखाया गया है कि दोनों मित्र के लिए लोमड़ी क्या करती है, प्लेट में जो डिशेस होते हैं उसमें खीर परोसती है या निकालती है और बड़े ही चाव के साथ लोमड़ी खीर खाना शुरू कर देती है। लेकिन बगुला बेचारा वह खीर को खाने में समर्थ नहीं हो पाता है क्योंकि उसकी चोंच लंबी होती है और निराश मन से बगुला वहाँ से लौट जाता है। फिर बगुला दूसरे दिन लोमड़ी से कहता है कि लोमड़ी, क्या तुम मेरे घर भोजन ग्रहण करने के लिए आओगी? लोमड़ी सोचती है कि यह तो बहुत ही बेवकूफ़ है, मैंने तो इसको मूर्ख बनाया, खाना भी अच्छे से नहीं दिया, फिर भी यह मुझे इनवाइट कर रहा है, तो क्यों ना मैं इसके घर चलूं। और वह बोलती है लोमड़ी कि हाँ मित्र, मैं ज़रूर आऊँगी आपके घर भोजन ग्रहण करने के लिए। बगुला खुश होता है क्योंकि उसे भी बदला लेना रहता है और लोमड़ी के साथ वह बदला लेने के लिए बहुत ही बेचैन रहता है क्योंकि लोमड़ी ने भी उसे अपने घर बुला के भोजन अच्छे से नहीं कराया था और उसका तिरस्कार किया था।
लोमड़ी दूसरे दिन बगुले के घर जाती है। बगुला भी बोलता है, मित्र लोमड़ी, आपको यहाँ देखकर मैं बहुत ही प्रसन्न हूँ और मैं आपके लिए बहुत ही सुगंधित, बहुत ही खुशबूदार भोजन बनाई हूँ। और वो दोनों क्या करते हैं कि प्लेट में, ग्लास में, जैसा कि आपके इसमें दिखाया गया है, ग्लास में बगुला उसके लिए खीर परोसता है। बगुला तो खा लेता है, बट लोमड़ी उसको नहीं खा पाती है और सिर्फ देखती रह जाती है। बाद में जब स्वान या बगुला खीर खा लेता है और तब बोलता है कि लोमड़ी मित्र, आपने खीर नहीं खाया, तब उसे अपनी गलती का एहसास होता है कि शायद मैंने भी अपने मित्र के साथ ऐसा ही किया था। इसलिए मित्र, हमें किसी के साथ बुरा नहीं करना चाहिए, जैसा कि लोमड़ी ने अपने फ्रेंड बगुले के साथ किया था। यदि हम बुरा करते हैं तो उसका परिणाम बुरा ही होता है। जैसे लोमड़ी जो थी उसको उसके कर्म का फल उसको मिला, इसलिए हमें अच्छा कर्म करना चाहिए। चैप्टर को देखते हैं। जैसा कि हमने आपको स्टोरी में बताया था कि दो मित्र रहते हैं। एकस्मिन् वने सिंगाल वकः च निवसतः स्म। एक वन में सिंगाल यानी शियार, वकः यानी बकुला दोनों निवास करते थे। तयो मित्रता आसीत, दोनों में, तयो यानी दोनों में मित्रता थी। एकदा प्रातः शृगालः वकस्य अवदत्। एक बार प्रातः सुबह में श्रृंगाल ने, जो शियार था, उसने बकुले से, अपने फ्रेंड से कहा, अवदत मतलब कहना, मित्र श्व त्वं मया सह भोजनम कुरु। स्व यानी बीता हुआ आने वाला कल, बीता हुआ कल जो होता है उसे हम ह्य के नाम से जानते हैं, आने वाले कल को श्व के नाम से जानते हैं और टुडे आज को हम अद्य के नाम से जानते हैं। अब इसमें कह रहा है उसका फ्रेंड सिंगाल, सिंगाल कह रहा है बगुले से कि बगुला, क्या तुम कल मेरे घर मेरे साथ भोजन करने के लिए आओगे या भोजन करोगे? सिंगालस्य निमंत्रण वकः प्रसन्न अभवत्। सिंगाल के निमंत्रण से, सिंगाल के इनविटेशन से जो बगुला रहता है वह बहुत ही प्रसन्न हो जाता है। अग्रिमे दिने सह भोजनाय सिंगालस्य निवासम अगच्छत्। अगले दिन भोजन के लिए सिंगाल के निवास, मतलब सिंगाल जहाँ पे रहता था वहाँ पे बगुला जाता है।
कुटिल स्वभाव सिंगाल स्थाल्याम वकाय क्षीरोदनम अयच्छत। कुटिल स्वभाव यानी जिसका बुरा स्वभाव होता है, जिसका दुष्ट प्रवृत्ति का स्वभाव होता है। तो वह जो श्रृंगाल था उसका स्वभाव कैसा था? बुरा था, कुटिल था। तो वह कुटिल स्वभाव वाला जो श्रृंगाल था, जो जैकल था, उसने क्या किया कि स्थाल्याम मतलब जो थाली होती है उसमें, जैसा कि आपने वीडियो में देखा था, थाली में बकुले के लिए क्षीरोदनम अयच्छत, क्षीरोदनम मतलब खीर होता है, तो उसके लिए थाली में खीर परोसता है, खीर निकालता है। वकम अवदत च, और बकम से जो बगुला रहता है उससे बोलता है कि मित्र अस्मिन पात्रे आवाम अधुना सहैव खादावह। हे मित्र, अस्मिन मतलब इस दिन, आज के दिन हम दोनों, आवाम मतलब हम दोनों एक ही पात्र में, अधुना मतलब इस समय, सहैव मतलब साथ में, खादाव मतलब खाते हैं। आज हम लोग दोनों लोग एक ही थाली में इस समय एक साथ ही हम दोनों लोग खाना खाते हैं या खीर खाते हैं। भोजन काले वकस्य चच्चु स्थालित भोजन ग्रहणे समर्था न अभवत्। जब भोजन का समय हुआ, जब भोजन खाने लगे दोनों, तो भोजन के समय जो बगुला था उसका जो चोंच था वो बहुत लंबा था, तो वह थाली स्थालिका भोजन ग्रहण, थाली में वह भोजन खाने में समर्थ न हो सका, मतलब उसको कंफर्टेबल नहीं था उस तरह से खाने में, क्योंकि उसका चोंच लंबा था और वह खाने में असमर्थ रहा। कहने का तात्पर्य यह है कि जो बगुला था वह खाना नहीं खा पाया और बेचारा क्या किया, लोमड़ी को देखता रह गया। तो आज के लिए सिर्फ बच्चों इतना ही देख करते हैं। नेक्स्ट जो आपके चैप्टर्स हैं बाकी वह हम नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट जूम क्लासेस में समझेंगे। इसमें अगर कोई भी डाउट अगर आपको होता है तो ने-, नेक्स्ट जूम मीटिंग में आप पूछ सकते हो, अदरवाइज आप कमेंट में भी उसको डाल सकते हो।